प्रश्न पाँच, नीचे की आकृति में O A B C D E और एफ के निर्देशांक सकारण लिखें, यानी कारण सहित लिखें। सकारण मतलब कारण सहित लिखें, जबकि पैमाना एक एकक बराबर एक सेंटीमीटर है। एक एकक बराबर एक सेंटीमीटर, तो एक एकक बराबर एक सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो यहाँ से यहाँ तक है एक, ठीक है, ये है एक, फिर यहाँ से यहाँ तक दो, सब बराबर दूरी पर, फिर यहाँ पे तीन, ठीक है, ऐसे करते करते यहाँ पे चार, यहाँ पे पाँच, सब बराबर दूरी पे लेना है। ये चार हो गया, ये पाँच, ठीक है, ये हो गया ओ। यहाँ पे मूल बिंदु होता है, तो मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होगा, ओ का शून्य शून्य, ठीक है। अब देखिए मूल बिंदु से दायां तरफ एक्स अक्ष पे क्या होता है, धनात्मक संख्या, और मूल बिंदु से बायां तरफ एक्स अक्ष पे ऋणात्मक, तो इधर भी बराबर लेंगे, यानी यहाँ पे माइनस एक, कितना लेंगे, माइनस एक, फिर यहाँ पे लेंगे माइनस दो, फिर यहाँ पे माइनस तीन, ठीक है। उसी तरह इधर भी, फिर ये हो गया बाई अक्ष, ठीक है, तो बाई अक्ष पे मूल बिंदु से ऊपर क्या होता है, धनात्मक, तो देखिए इतना ही दूरी इधर भी होगा, तो यहाँ पे होगा एक, यहाँ पे दो, एफ के पास दो, ठीक है, और मूल बिंदु से बाई अक्ष पे नीचे की तरफ होता है ऋणात्मक संख्या, तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस एक, यहाँ पे लिखेंगे माइनस दो, यहाँ पे हो गया माइनस तीन, ठीक है। इस तरह से पहले एक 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 बराबर एक सेंटीमीटर का दूरी यहाँ पे ले लेना है, ठीक है। अब कह रहा है कि नीचे की आकृति में O A B C D E और एफ के निर्देशांक सकारण लिखें। तो ओ में देखिए, ओ का क्या लिखेंगे, ओ का निर्देशांक शून्य शून्य होगा। ओ जो है यानी एक्स अक्ष और वाई अक्ष जहाँ पे मिलता है वहाँ पे वहाँ पे का निर्देशांक होगा शून्य शून्य, क्योंकि इसको मूल बिंदु कहते हैं। मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, शून्य कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स तथा वाई अक्ष से इसकी दूरी, देखिए एक्स अक्ष से इसकी दूरी शून्य है और वाई अक्ष से इसकी दूरी भी शून्य है, ठीक है। तो इसको हम लिखेंगे शून्य के निर्देशांक, ये ओ के निर्देशांक शून्य शून्य, क्योंकि एक्स तथा वाई अक्ष से इसकी दूरी शून्य है। तो पहले हम बता दे रहे हैं, उसके बाद में लिखेंगे, ठीक है। तो अब देखिए शून्य का तो हो गया, अब ए, तो ए का निर्देशांक, ए के निर्देशांक क्या होगा, तीन, एक्स अक्ष पे क्या है, तीन है, और बाई अक्ष यानी ए का निर्देशांक होगा तीन कॉमा शून्य, क्योंकि बाई अक्ष से इसकी दूरी तीन है और एक एक्स अक्ष से इसकी दूरी शून्य है, ठीक है। तो इसका निर्देशांक होगा तीन कॉमा शून्य, क्योंकि देखिए यहाँ पे तीन है, एक्स ए का एक्स निर्देशांक तीन हुआ और बाई निर्देशांक, तो बाई निर्देशांक यानी बाई अक्ष पे यहाँ पे शून्य है, देखिए सामने है, ठीक है। तो एक्स अक्ष पे कोई भी बिंदु होगा उसका बाई निर्देशांक शून्य होगा, तो ए का निर्देशांक हो गया तीन कॉमा शून्य, ठीक है। ए का निर्देशांक हो गया, देखिए इसको हम लिख लेते हैं तीन कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य एवं एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर तीन, ठीक है। इसको हम लिखेंगे बाद में, अभी सिर्फ बता दे रहे हैं। तो इसको लिखेंगे ए के निर्देशांक तीन कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी शून्य, एक्स अक्ष से इसकी दूरी शून्य एवं एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में, धनात्मक मतलब इधर इधर की दिशा में बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर तीन। तो इसको हम लिखेंगे बाद में, पहले समझा दे रहे हैं। अब देखिए बी, बी कहाँ पे है, यहाँ पे, तो बी के निर्देशांक क्या हो गया, एक और दो के बीच में है, तो एक दशमलव पाँच यानी एक दशमलव पाँच हो गया एक्स निर्देशांक और बाई निर्देशांक हो गया शून्य, ठीक है। तो बी के निर्देशांक हो जाएगा एक दशमलव पाँच कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य, एक्स अक्ष से इसकी दूरी क्या है, शून्य है, एवं एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में यानी इस तरफ बाई अक्ष से इसकी दूरी कितना है, एक दशमलव पाँच, क्योंकि एक और दो के बीच में है, ठीक है। तो इसको भी लिखेंगे बाद में। अब देखिए सी, सी में आ जाते हैं, तो सी, तो सी का एक्स निर्देशांक क्या होगा, सी का एक्स निर्देशांक होगा शून्य, क्योंकि देखिए एक्स अक्ष पे शून्य के सामने है, तो सी का एक्स निर्देशांक शून्य होगा और बाई निर्देशांक होगा दो दशमलव पाँच, क्योंकि दो के बाद है, देखिए दो और तीन के बीच में है तो दो दशमलव पाँच होगा। तो सी का निर्देशांक कितना हो गया, तो शून्य कॉमा दो दशमलव पाँच, ठीक है, इसको लिख देते हैं। बी का निर्देशांक क्या था, एक दशमलव पाँच कॉमा शून्य, एक दशमलव पाँच कॉमा शून्य।
तो सी का निर्देशांक लिखेंगे शून्य कॉमा दो दशमलव पाँच, क्योंकि बाई अक्ष से धनात्मक दिशा में एक्स अक्ष की दूरी, एक्स अक्ष से इसकी दूरी दो दशमलव पाँच एवं बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य। तो एक्स अक्ष से, क्योंकि बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में, तो बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में एक्स अक्ष से इसकी दूरी, एक्स अक्ष से, एक्स अक्ष ये है, देखिए जो क्षैतिज रेखा है उसको एक्स अक्ष कहते हैं, तो एक्स अक्ष से इसकी दूरी कितना है दो दशमलव पाँच एवं बाई अक्ष से इसकी दूरी शून्य, तो बाई अक्ष पे तो ये खुद ही स्थित है, तो बाई अक्ष से इसकी दूरी शून्य होगा, ठीक है। सी, अब डी में देखिए, डी के निर्देशांक, डी कहाँ है, डी यहाँ पे है, तो डी के निर्देशांक कितना होगा, तो डी के निर्देशांक होगा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष देखिए शून्य के सामने है, तो शून्य कॉमा माइनस तीन, शून्य कॉमा माइनस तीन, तो डी के निर्देशांक हो गया शून्य कॉमा माइनस तीन, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर तीन, एक्स अक्ष से इसकी दूरी कितना है माइनस, एक्स अक्ष से इसकी दूरी तीन है, देखिए एक दो तीन, एक्स अक्ष, एक्स अक्ष यहाँ पे है, इसको एक्स अक्ष कहेंगे, तो एक्स अक्ष से दूरी एक दो तीन, बाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में, बाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में है, देखिए बाई अक्ष जो है बाई अक्ष के ऋणात्मक दिशा में है, ठीक है, एवं बाई अक्ष से इसकी दूरी, तो बाई अक्ष से इसकी दूरी, तो बाई अक्ष से इसकी दूरी शून्य है, क्योंकि बाई अक्ष पे तो स्थित ही है डी, ठीक है। अब देखिए ई के निर्देशांक, तो ई के निर्देशांक क्या होगा माइनस तीन कॉमा शून्य, तो ई के निर्देशांक होगा माइनस तीन कॉमा शून्य, तो यहाँ पर लिख देंगे माइनस तीन कॉमा शून्य, क्योंकि माइनस तीन है देखिए एक्स का निर्देशांक, और बाई बाई देखिए एक्स अक्ष पे स्थित है तो बाई का निर्देशांक शून्य होगा, ठीक है, यानी कोटि शून्य होगा, तो माइनस तीन कॉमा शून्य हो जाएगा इसका निर्देशांक। तो लिखेंगे ई के निर्देशांक माइनस तीन कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में बाई अक्ष से इसकी दूरी तीन, देखिए एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में, यानी इधर एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में बाई अक्ष से इसकी दूरी तीन है, देखिए एक दो तीन, तीन दूरी है इसका बाई अक्ष से एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में, एवं एक्स अक्ष से इसकी दूरी शून्य, तो एक्स अक्ष पे तो खुद ही स्थित है, तो इसका एक्स अक्ष से दूरी कितना होगा शून्य।
अब एक बच गया कौन, तो एफ, तो एफ के निर्देशांक क्या हो जाएगा, तो एफ के निर्देशांक एफ यहाँ पे है तो शून्य, देखिए एक्स अक्ष पे शून्य के सामने है तो शून्य कॉमा दो, देखिए बाई अक्ष पे दो है, ठीक है, बाई का निर्देशांक दो है एफ का, एफ के बाई निर्देशांक दो है तो दो लिख देंगे, तो शून्य कॉमा दो इसका हो गया एफ का निर्देशांक, क्योंकि बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर दो, तो बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में एक्स अक्ष से दूरी कितना है, देखिए एक्स अक्ष ये है तो एक्स अक्ष से कितना दूरी है दो, एवं बाई अक्ष से इसकी दूरी, तो बाई अक्ष पे तो ये खुद ही है तो इसकी बाई अक्ष से इसकी दूरी शून्य होगा। तो अब सबको लिख देते हैं कॉपी में, ठीक है। तो प्रश्न पाँच का उत्तर लिखेंगे, शून्य ओ के निर्देशांक, ओ के निर्देशांक बराबर शून्य कॉमा शून्य, शून्य के कॉमा शून्य, क्योंकि क्योंकि एक्स एक्स अक्ष एक्स अक्ष से इसकी दूरी, एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य एवं बाई अक्ष से, बाई अक्ष से इसकी दूरी, बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य। तो शून्य के निर्देशांक शून्य शून्य होगा, ये माफ कीजिए ओ के निर्देशांक शून्य शून्य होगा, ठीक है। ओ लिखा हुआ है, शून्य देखिए लंबा होता है इस तरह से, शून्य लंबा होता है और ओ जो होता है गोल होता है, देखिए पूरा गोल होता है, और शून्य तो इस तरह से देखिए होता है लंबा। तो ओ के निर्देशांक शून्य शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य बराबर शून्य एवं बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य, ठीक है। तो इतना लिख देना है। अब लिखेंगे, अब कॉमा दे देंगे, अब लिखेंगे ए के निर्देशांक, सबका लिखना है शून्य A B C D E F तक। तो ए के निर्देशांक, ए के निर्देशांक बराबर तीन कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी इसकी दूरी क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य एवं एक्स अक्ष की धनात्मक एक्स अक्ष की धनात्मक एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में दिशा में बाई अक्ष से इसकी दूरी बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर तीन। तो इस तरह लिख लेंगे। ए के निर्देशांक कितना होगा, तीन कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य एवं एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर कितना होगा, तीन। ठीक है, तो ए हो गया। बी का लिखेंगे तो अब यहाँ पे लिखते हैं, देखिए बी के निर्देशांक बी के निर्देशांक बराबर एक दशमलव पाँच कॉमा शून्य, एक दशमलव पाँच कॉमा शून्य, क्योंकि क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी एक्स अक्ष से इसकी दूरी एक्स अक्ष से इसकी एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य एवं एक्स अक्ष की एक्स अक्ष की धनात्मक एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में बाई अक्ष से इसकी दूरी बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर एक दशमलव पाँच। तो बी के निर्देशांक क्या हो जाएगा, एक दशमलव पाँच कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी शून्य है। देखिए जो बाई निर्देशांक होता है वही एक्स अक्ष से दूरी दिखाता है, और जो एक्स निर्देशांक हुआ वह बाई अक्ष से दूरी दिखा रहा है। तो क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य एवं एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में, यहाँ पे देखिए धनात्मक है एक दशमलव पाँच, इसीलिए एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में बाई अक्ष से इसकी दूरी एक दशमलव पाँच। ठीक है, अब सी के निर्देशांक लिख लेते हैं, तो यहाँ पे कॉमा दे देंगे। अब यहाँ पे लिख लेते हैं सी के निर्देशांक, सी के निर्देशांक बराबर, सी के निर्देशांक बराबर शून्य कॉमा दो दशमलव पाँच, शून्य कॉमा दो दशमलव पाँच, क्योंकि क्योंकि बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में, बाई अक्ष की, देखिए बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में, धनात्मक दिशा में एक्स अक्ष से इसकी दूरी, एक्स अक्ष से इसकी दूरी, एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर, तो एक्स अक्ष से इसकी दूरी कितना है दो दशमलव पाँच, और यहाँ पे दो दशमलव पाँच धनात्मक है इसीलिए लिखा, यहाँ पे लिखा गया है बाई अक्ष से, बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में, क्योंकि दो दशमलव पाँच यहाँ पे धनात्मक है। ठीक है, तो एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर दो दशमलव पाँच एवं बाई अक्ष, बाई अक्ष से इसकी दूरी, बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य, बाई अक्ष से इसकी दूरी कितना है शून्य है। देखिए एक्स निर्देशांक शून्य है तो बाई अक्ष से इसकी दूरी क्या होगा शून्य। ठीक है, तो सी के निर्देशांक लिख दिए। अब डी के निर्देशांक लिख लेते हैं यहाँ पे, तो डी, डी के निर्देशांक, डी के निर्देशांक बराबर कितना है शून्य कॉमा माइनस तीन, शून्य कॉमा माइनस तीन, क्योंकि, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी, एक्स अक्ष से, क्योंकि एक्स अक्ष से इसकी दूरी, एक्स अक्ष से दूर, एक्स, एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर तीन, देखिए माइनस तीन है, ठीक है, तो दूरी तो तीन ही होगा। तो यहाँ पर लिख देंगे कोष्टक में बाई अक्ष, बाई अक्ष की ऋणात्मक, बाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में, बाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में, यानी माइनस तीन है तो बाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में है, इसीलिए माइनस तीन से यहाँ पे इसको दर्शाया गया है डी के निर्देशांक, लेकिन दूरी तो तीन ही होगा, ठीक है, एक्स अक्ष से दूरी तीन ही होगा, बस दिशा बदल, दिशा जो है बाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में है, इसलिए यहाँ पे माइनस तीन लिखा गया है डी के निर्देशांक, ठीक है। तो बाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में एवं बाई अक्ष से इसकी दूरी, दूरी बराबर शून्य, बाई अक्ष से इसकी दूरी कितना है, शून्य है, क्योंकि एक्स निर्देशांक इसका शून्य है, तो एक्स निर्देशांक जो होता है वही बाई अक्ष से इसकी दूरी को दर्शाता है। अब ई के निर्देशांक लिखेंगे तो ई के निर्देशांक तो लिखेंगे ई के, ई के निर्देशांक बराबर माइनस तीन कॉमा शून्य, क्योंकि ई के निर्देशांक माइनस तीन कॉमा शून्य, क्योंकि एक्स अक्ष की, एक्स अक्ष की ऋणात्मक, एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में, देखिए माइनस तीन है तो एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में जा रहा है, ठीक है, क्योंकि एक्स निर्देशांक माइनस तीन तो एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में हुआ, तो एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में बाई अक्ष से, बाई अक्ष से इसकी दूरी, इसकी दूरी बराबर तीन एवं एक्स अक्ष से इसकी दूरी, तो एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में बाई अक्ष से इसकी दूरी कितना है, तीन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक्स निर्देशांक माइनस तीन हुआ तो एक्स बाई अक्ष से इसकी दूरी तीन ही होगा, ठीक है, बस दिशा ऋणात्मक दिशा में है, एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में, एवं एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य, तो बाई निर्देशांक क्या है, शून्य है, तो इसीलिए एक्स अक्ष से इसकी दूरी क्या होगा, शून्य है। तो इस तरह लिख लेंगे ई का। अब एफ, तो एफ के निर्देशांक, एफ के निर्देशांक बराबर कितना है, शून्य कॉमा दो, क्योंकि क्योंकि बाई अक्ष की यहाँ पे दो देखिए दिखा रहा है, ये बाई निर्देशांक हो यानी बाई अक्ष की धनात्मक दिशा दिखा रहा है, बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में, तो क्योंकि बाई अक्ष की धनात्मक, बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में एक्स अक्ष इसकी दूरी, एक्स अक्ष से इसकी दूरी, एक्स अक्ष से इसकी दूरी बराबर दो, एक्स अक्ष से दूरी कितना है, दो है, दो लिख देंगे। एवं तो जो बाई निर्देशांक होगा वही एक्स अक्ष से दूरी बताएगा, तो बाई निर्देशांक दो है तो एक्स अक्ष से इसकी दूरी दो है, बस बाई अक्ष की धनात्मक दिशा में है क्योंकि यहाँ पे प्लस दो है, ठीक है। एवं बाई अक्ष से इसकी दूरी, बाई अक्ष से इसकी दूरी बराबर शून्य, क्योंकि देखिए एक्स निर्देशांक शून्य है, एक्स निर्देशांक क्या है एफ का शून्य है, तो बाई अक्ष से इसकी दूरी कितना होगा, शून्य होगा। तो इस तरह सबको लिख देंगे, ठीक है, ओ से लेके एफ तक, O A B C D E F सबका निर्देशांक कारण सहित यानी सकारण लिख देना है प्रश्न पाँच में। तो इस तरह सबको लिख लेना है।
प्रश्न छः, दी गई आकृति से निम्नलिखित को लिखें। तो प्रश्न छः में कह रहा है दी गई आकृति से निम्नलिखित को लिखें। तो आकृति कहाँ पे है, यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। इस आकृति को देख करके क्या लिखना है, ए में सी के निर्देशांक, तो सी के निर्देशांक देखिए, सी के निर्देशांक, तो सी के निर्देशांक क्या होगा, तो पहले एक्स अक्ष पे जो है उसको लिखते हैं, तो सी के सामने यानी एक्स अक्ष पे क्या है पाँच, तो सी के निर्देशांक हो जाएगा पाँच कॉमा, अब बाई अक्ष पे क्या है माइनस पाँच, देखिए बाई अक्ष के सामने माइनस पाँच है सी, ठीक है, तो फिर लिखेंगे माइनस पाँच, यानी पाँच कॉमा माइनस पाँच होगा इसका उत्तर। तो सी के निर्देशांक क्या हो जाएगा पाँच कॉमा माइनस पाँच, तो यहाँ पे लिख देंगे इसका उत्तर में पाँच कॉमा माइनस पाँच, ठीक है। सी के निर्देशांक पाँच कॉमा माइनस पाँच। दो कॉमा माइनस चार निर्देशांक वाले बिंदु का नाम, तो दो कॉमा माइनस चार, देखिए दो कॉमा माइनस चार डी है, ठीक है, डी का निर्देशांक क्या होगा दो कॉमा माइनस चार, तो पूछ रहा है दो कॉमा माइनस चार वाले, दो कॉमा माइनस चार निर्देशांक वाले बिंदु का नाम डी होगा, तो इसका उत्तर लिखेंगे डी। इसका उत्तर क्या देंगे डी, बिंदु का नाम क्या है डी। बिंदु एल के निर्देशांक, तो बिंदु एल के निर्देशांक एल, एल का निर्देशांक क्या होगा, तो एक्स अक्ष पे, एक्स अक्ष देखिए एक्स अक्ष पे शून्य के सामने स्थित है, ठीक है, मूल बिंदु यानी शून्य, तो शून्य कॉमा और बाई अक्ष पे क्या है, बाई अक्ष पे तो ये खुद ही है, तो पाँच, शून्य कॉमा पाँच इसका निर्देशांक हो गया एल का, तो इसका उत्तर हो जाएगा बिंदु एल के निर्देशांक हो जाएगा शून्य कॉमा पाँच, शून्य कॉमा पाँच, ठीक है। एम की कोटि, एम की कोटि यानी एम की बाई निर्देशांक, तो एम कहाँ स्थित है एक्स अक्ष पे, तो जब एम एक्स अक्ष पे स्थित ही है तो कोटि क्या होगा शून्य होगा, क्योंकि इसका अगर हम निर्देशांक लिखे तो हो जाएगा तीन दशमलव पाँच कॉमा शून्य, तो देखिए कोटि शून्य और भुज क्या हो गया तीन दशमलव पाँच, तो एम की कोटि क्या लिखेंगे शून्य, एम की कोटि लिखेंगे शून्य।
यहाँ पे क्या लिखेंगे? शून्य, एम की कोटि शून्य। तो इस तरह से इसका उत्तर दे देंगे इस आकृति को देख करके, ठीक है। प्रश्न सात, नीचे की आकृति में निम्नांकित बिंदुओं के निर्देशांक लिखें। तो ये जो आकृति दिया हुआ है इसमें जो बिंदु है उसका निर्देशांक लिखना है। तो देखिए ए, ए।